Hello dear student, welcome to PVRstudy। मैं राजकुमार आपकी class9 के एनसीईआरटी मैथमेटिक्स के साथ। आप इस समय पढ़ेंगे प्रश्नावली 7.1 यानी एक्सरसाइज 7.1। तो बच्चों दो दिन के अंदर हमने कॉन्सेप्ट कर लिए थे, आज से हम क्वेश्चन पे चलेंगे। सारे कॉन्सेप्ट पूरे हो चुके हैं। प्रिंस पटेल जी जुड़ चुके हैं, ब्रिजकांत मिश्रा जी जुड़ चुके हैं और यम कुमार, कुमार प्रसाद, अंकिता सिंह, जुनैद अहमद अंसारी, शिवानी यादव, प्रांजल, मुकेश सिंह और कौन है भाई, वंदना गुप्ता, किरण मौर्य, सभी जुड़ गए हैं। सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, ढेर सारा thank you. Video चलने लगा ना, बोलो यस। चलिए तो क्या करेंगे हम लोग, क्वेश्चन पहला लिखेंगे या फिर आप लोग किताब लियो, पहले ये बताओ। सभी बच्चे किताब लिए हो ना, क्वेश्चन नहीं लिखना ना? चलो ठीक है, मैं पहले फिगर बना रहा हूँ फिर बताना आप लोग। किताब लिए हो ना सभी? नहीं लेट नहीं है, ठीक है चलो। आ, एक आध मिनट लेट हुआ उसके लिए सॉरी। इधर साइड बच्चों आप लोग फिगर बनाओ। Exercise 7.1 class 9 NCERT mathematics. इसमें चित्र ऐसे बना लो आप लोग जैसे आपके किताब में बना है भाई। हाँ ऐसे बना है ना, देखो ऐसे आपके किताब में बना है। ये चित्र आप बना लो और जो बच्चे किताब लिए वो भी बनाएंगे कॉपी में, नहीं बनाओगे समझ में नहीं आएगा, मज़ा नहीं आएगा, ठीक है। अब देखो समझने की कोशिश करो। एक्सरसाइज 7.1 है ये, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, कक्षा 9 की एनसीईआरटी गणित। गीता चौधरी जी मैं देख पा रहा हूँ आपका कमेंट, सलमा चौहान जी बिल्कुल सभी का कमेंट आ रहा है। तो बच्चों आप क्वेश्चन पढ़ते हैं, ध्यान से सुनना। क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ, किताब में है, पेज नंबर 143 है, अगर आप एनसीईआरटी लिए हैं तो। फिलहाल आप प्रश्नावली देखो बस। कह रहा कि चतुर्भुज ए बी सी डी में क्या है, एक चतुर्भुज दिया है, एक क्वाड्रेटल दिया है। कह रहा कि चतुर्भुज ए बी सी डी में ए सी बराबर ए डी, क्या कह रहा है, ए सी बराबर ए डी। तो बच्चा यहाँ पर ए सी भुजा ए डी के बराबर है। मैंने देखो ये लाइन खींच दिया, मतलब ये दोनों क्या है, बराबर है। आगे देखो क्या कहता है, ए सी बराबर ए डी और ए बी कोण ए को समद्विभाजित कर रहा है। ये भी कह रहा है कि ए बी जो ये है, ए बी ये रेखा ये एंगल ए को समद्विभाजित कर रही है। मतलब देखो ये इंटरसेक्ट कर रही है ना बीचों बीच में आकर के, ये मतलब दो पार्ट में बांट दे रही उसको ना, कोण ए को। समझने की कोशिश करना, ऐसे नहीं आने वाला, ठीक है। आगे क्या कह रहा है ध्यान से देखो, किताब है सबके पास कि नहीं? किताब नहीं होगी तो बता देना, मैं किताब क्वेश्चन लिख दूंगा, ठीक है। आगे सुनो क्या कह रहा है, विभाजित करती है जैसा कि इस चित्र में दिखाया गया है। तो कह रहा कि दिखाइए, दिखाइए मतलब सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम है, मतलब कॉन्ग्रुएंस है त्रिभुज ए बी डी के, ए बी डी के, ये दिखाना है, मतलब हमें ये क्या करना है, प्रूव करना है, ठीक है। और आगे क्या कह रहा है ध्यान से सुनो, आगे कह रहा है बी सी और बी डी के बारे में आप क्या कहेंगे, यानी ये भुजा जो है बी सी और ये बी डी, फिर से देखो ये बी सी और ये बी डी के बारे में आप क्या कहेंगे। जी बिल्कुल, बहुत अच्छे, एस एस से ये कॉन्ग्रुएंस है, बिल्कुल किरण मौर्य ने बता दिया, बहुत अच्छे, वेरी गुड। तो देखो बच्चों अब हम इसको हल करेंगे, यहाँ पे सोल्यूशन यहाँ से स्टार्ट होता है। क्या लिखेंगे यहाँ पे आप लिखो फटाफट सोल्यूशन में। हमारे पास दो त्रिभुज दिए गए हैं, कौन कौन से त्रिभुज हैं? एक त्रिभुज है ए बी सी, फिर से देखो ए बी सी, दूसरा एक त्रिभुज है ए बी डी। दो त्रिभुज दिए गए ना, तो आप लोग लिखोगे त्रिभुज ए बी सी, और हम हिंदी में लिखवा रहे हैं, आप लोग इंग्लिश में लिख लेना चाहे तो त्रिभुज ए बी डी से, ठीक है, आ, या फिर मैं लिख लो, ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। अब देखो इसमें क्या क्या दिया है, ध्यान दो इन दोनों त्रिभुजों से। इसमें देखो बच्चा ए सी इक्वल ए डी है, बी क्या कह रहा है, ए सी इक्वल ए डी ना, क्या है, ए सी बराबर ए डी, यानी ये भुजा ए सी ए डी के बराबर है। ऐसा क्यों है? क्योंकि क्वेश्चन में दिया है, किताब नहीं तो किताब ले लो एनसीईआरटी की, ठीक है, एनसीईआरटी बुक से है ये। बीच में रीजन लिखोगे, इंग्लिश में लिखोगे गिवन, हिंदी में लिखोगे बच्चा दिया है, ठीक है, क्या लिखोगे, दिया है। मिस्टर अनंत पांडे देख रहा हूँ आपको, अंबुज यादव आप भी जुड़े हो, ठीक है। चलो ये क्या है, दिया है। और देखो यहाँ पे क्या दिया भैया, और क्या दिया है। अच्छा आप ये गेस करो तो बच्चा जो कोण ए बन रहा था, मान लो अगर कोण ए तीस अंश का बन रहा था, तो ये जो रेखा बीच में ए बी आ रही है, ये इसको आधे आधे में काट दे रही ना भाई, दो पार्ट में बांट रही ना। किताब में क्वेश्चन में भी कह रहा है, क्या कह रहा है, आ, कह रहा है कि आ, जो ए बी है, रेखा ए बी कोण ए को समद्विभाजित करती है, ऐसा कह रहा है। कोण किसको, ए को समद्विभाजित कर रही, मतलब आधे आधे बांट दे रही। तो आप लिखोगे क्या, कोण सी ए बी, देखो सी ए और बी, ठीक है, कोण सी ए बी मतलब हमें ए की बात कर रहे हैं हम, कोण सी ए बी इक्वल हो जाएगा डी ए बी, क्या हो जाएगा बच्चा, डी ए बी। ये दोनों कोण बराबर हो जाएंगे। बराबर क्यों हो जाएंगे, फिर से एक बार समझ लो। सी ए बी बराबर हो जाएगा डी ए बी के, क्योंकि ये जो कोण था ए, ये आधा आधा बट जा रहा है इसमें से, ठीक है, इसलिए क्या है ये, ये बराबर है। कंसेप्ट वाले पार्ट जो बच्चे नहीं देखे जरूर देख लेंगे, दो दिन मैंने कंसेप्ट सिखाया था, नहीं तो पल्ले नहीं पड़ेगा, पीछे की दो क्लास जो नहीं देखे उनको नहीं समझ में आएगा, ठीक है। देखो ये बराबर क्यों है, बीच में कारण लिखो, कारण लिखो, लिखो ए बी रेखा, ए बी रेखा कोण ए को समद्विभाजित कर रही है, ठीक है, समद्विभाजित कर रही है, अतः दोनों कोण बराबर होंगे। लिख दो, समद्विभाजित करती है अतः दोनों कोण बराबर होंगे, ठीक है, समद्विभाजित करती है अतः दोनों कोण बराबर होंगे। मोनिका जैन जी समझ में आ रहा है, सभी को समझ में आ रहा ना बच्चा, ठीक है। बिसेक्ट एंगल जी बिल्कुल, A B bisect angle A, बिल्कुल किरण मौर्य ने बिल्कुल राइट लिखा, इंग्लिश में लिखा इन्होंने, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे समझ लें क्या है। Line A B bisect angle A, bisect मतलब उसको समद्विभाजित करना, मतलब दो पार्ट में बांटना। कोई चीज़ अगर मान लो दस मीटर लंबा है, बीच से काट दो, पाँच पाँच हो जाए, वैसे ये कर रहा है, ठीक है। और क्या बच्चा, यहाँ पे आप लिख सकते हो ए बी बराबर ए बी। आप कहोगे ये ए बी बराबर ए बी का है, देखो यहाँ पे ध्यान दो, अगर हम त्रिभुज ए बी सी लेंगे या त्रिभुज ए बी डी लेंगे तो एक रेखा दोनों में कॉमन है, उभयनिष्ठ है हिंदी में बोलेंगे, कौन सी, ये ए बी वाली। बताओ बच्चा ये कॉमन है कि नहीं, कॉमन है ना भाई, ये दोनों में यूज हो रही, चाहे तो ए बी सी लोगे या फिर ए बी डी लोगे, दोनों में यूज है ना। ब्रैकेट में रीजन लिखोगे आप, दोनों बराबर क्यों है, लिख दो कॉमन है। क्या है ये, दोनों में सब में कॉमन है, ठीक है। हो गई कहानी, पूरा हो गई। क्यों, क्या क्या करना था हमें, कह रहा था कि इसको सिद्ध करो ये दोनों सर्वांगसम है, कॉन्ग्रुएंस है। भैया जो बच्चे कॉन्सेप्ट सीखे हैं उनको पता है, यहाँ पर हमारी दो रेखाएं बराबर हो गई और एक कोण बराबर हो गया, अतः आ, जिसे साइड बोलते हैं, रेखा नहीं सॉरी साइड, दो साइड यानी दो भुजाएं बराबर है, एक कोण बराबर है। अब नीचे आप लिखो अतः, या फिर इंग्लिश में लिखो so triangle A B C congruence मतलब सर्वांगसम ट्रायंगल ए बी डी। कैसे हो गया पता है, ब्रैकेट में लिखो एस एस ए रूल से, एस एस ए से, इंग्लिश में लिख लो बाई एस एस ए, ठीक है। एस यस ए यस या फिर क्या लिखोगे? हाँ S A S, okay sorry, देखो एस ए एस, ठीक है ठीक है। देखो देखो जैसे जैसे यहाँ पे बना है वैसे लिखोगे भाई। पहले हमने साइड इक्वल किया, फिर हमने कोण इक्वल किया, फिर हमने साइड इक्वल किया, यानी पहले क्या साइड मतलब यस, फिर एंगल मतलब ए, और फिर से साइड मतलब यस। तो क्या हो जाएगा रूल? यस ए एस, मतलब हिंदी में बोलेंगे भुजा कोण भुजा सर्वांग समता नियम। हिंदी में क्या बोलेंगे? भुजा कोण भुजा सर्वांग समता नियम। आशीष उपाध्याय जी बिल्कुल right, very good. Ashish Kumar Pal ji बिल्कुल आपका भी ठीक है। तो बच्चा ये तो हो गया, इसमें एक क्वेश्चन और भी कह रहा था सोनी जी, आपका भी कमेंट में देख रहा हूँ, सोनी टंडन जी बिल्कुल। देखो ये तो एक क्वेश्चन था, इसमें एक क्वेश्चन और भी कह रहा था भाई, वो क्या कह रहा था रोहित जी ध्यान से पढ़ो, कमेंट मत करो। देखो एक और कह रहा था, कह रहा था बीसी और बीडी के बारे में आप क्या कह सकते हैं? साइड बीसी और बीडी के बारे में आप क्या कह सकते हैं बताइए। कल आपने पढ़ा होगा सीपीसीटी रूल, सीपीसीटी रूल पढ़े हो कि नहीं कल? बताओ, इतना लिख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो, तो मैं दूसरा पार्ट इसमें का करता हूँ, जल्दी करो। हो गए ना? चलिए आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लिया करो तुरंत फटाफट, ठीक है। देखो भाई कल हम लोगों ने सीपीसीटी नियम पढ़ा था, कल यही पढ़ा था पूरा पूरा, जिसका मतलब क्या होता है, मतलब आप जानते हो ना वो आ, क्या पढ़ाया था मैंने हिंदी में, कुछ याद है आप लोगों को? नहीं याद है? एक को नहीं याद है? संगत पढ़ाया नहीं था मैंने, करस्पॉन्डिंग है ना, पढ़ाया था ना कल करस्पॉन्डिंग रूल। देखो अब इधर साइड में देखो, अगला इसमें नेक्स्ट कह रहा है थोड़ा सा, वो क्या कह रहा है कि भुजा आ, कौन सी भुजा, बीसी और बीडी के बारे में आप क्या कहेंगे, आप लिखो, लिखो बीसी बराबर बीडी, दोनों भुजाएँ बराबर हैं। क्यों बराबर हैं? कोष्टक में लिखो बच्चा बाई सीपीसीटी। जो बच्चे कल का क्लास और परसों का नहीं देखे हैं वो बच्चे एक काम करेंगे, ये नंबर लिख लो भाई, इस नंबर पे अपना नाम, क्लास का नाम और अपने ज़िले का नाम व्हाट्सअप करना, आपको व्हाट्सअप ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा और जो दोनों वीडियोज थे उनको आपको भेज दिया जाएगा, ठीक है। पिछले जो हैं उनको आप ज़रूर देख लेना, ठीक है भैया, समझ में आ रहा ना? वर्टिकली अपोजिट है बिल्कुल। आ, कोई कमेंट कर रहा भाई आशीष उपाध्याय जी, बिल्कुल ये दोनों क्या है, बराबर हैं। क्यों? देखो नियम लिख लो, सर्वांगसम त्रिभुज की संगत भुजा बराबर होती हैं। हिंदी में पढ़ा रहा हूं मैं चूंकि, तो इसलिए लिखो सर्वांगसम त्रिभुज की संगत भुजा, संगत भुजा मतलब होता है बच्चा करस्पॉन्डिंग साइड, ठीक है, करस्पॉन्डिंग साइड यानी कि कॉन्ग्रुएंस ट्रायंगल की करस्पॉन्डिंग साइड इक्वल होती हैं। बस हो गया पहला क्वेश्चन। बात समझ में आई? सभी बच्चे एनसीईआरटी बुक लेके बैठना, बिना बुक के कोई नहीं पढ़ेगा, क्योंकि क्वेश्चन हम कभी-कभी नहीं लिखते हैं तो आपको दिक्कत हो सकती है। कक्षा 9 की एनसीईआरटी गणित एक्सरसाइज 7.1 प्रश्नावली 7.1 सवाल नंबर 1 था ये। अच्छा मुझे एक बात बताओ, इसमें से कितने बच्चों के पास बुक नहीं है? एनसीईआरटी की बुक कितने लोगों के पास नहीं है? जल्दी बोलो यस। जिनके पास बुक नहीं सिर्फ वही बोलेंगे, बाकी कोई नहीं बोलेगा। अगर कोई बोलेगा तो ब्लॉक कर देंगे, याद रखना। जिनके पास नहीं है सिर्फ वो नो बोलेंगे बस, बाकी कोई नहीं बोलेगा यस, ठीक है, केवल नो बोलो बस। मैं ये देखूं किसी के पास नहीं है क्या? अच्छा देखो, जिनके पास नहीं है वो किताब ले लें, ठीक है, मतलब सब यस बोल रहे हैं। और ये जो कई बार अगर कमेंट करेंगे तो वो तो पक्का गए, ठीक है। हाँ भाई, एक ही बार कमेंट करो, मैं आपका कमेंट ज़रूर पढ़ूंगा ना। चलो ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। तो बच्चों जिनके पास बुक नहीं भाई किताब ले लो आप लोग, और किताब अगर नहीं है तो मैं पढ़ता हूँ क्वेश्चन, क्वेश्चन सुन लो एक बार लास्ट में फिर से मैं पढ़ दे रहा हूँ। चलो ख़त्म तो हो गया है। क्वेश्चन देखो कह रहा कि चतुर्भुज ए बी सी डी में, चतुर्भुज ए बी सी डी में भुजा ए सी बराबर भुजा बी डी ये दिया है, ए सी बराबर ए डी दिया है, क्या दिया है? ए सी बराबर ए डी, और ए बी यानी ये रेखा ए बी कोण ए को समद्विभाजित करता है, कोण ए, एंगल ए को क्या करता है? विषिक्त करता है, समद्विभाजित करता है। तो दिखाइए कि त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज ए बी डी दोनों सर्वांगसम है, कैंग्रुएंस है, ठीक है। और आगे पूछ रहा था कि बी सी और बी डी के बारे में आप क्या कह सकते हैं, बी सी और बी डी के बारे में आप क्या कह सकते हैं। देखो बिल्कुल वर्टिकली अपोजिट है, सही बात है आशीष जी। देखो पहले हिंदी वाले ही समझ ले भाई, आपको तो समझ में आ रहा है। देखो ये बी सी और बी डी क्या कह सकते हैं हम, चूंकि हमें पता, हमने सिद्ध कर दिया कि त्रिभुज ए बी सी और ए बी डी सर्वांगसम है, तो अगर कोई दो त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं तो क्या होता है, उनकी संगत भुजाएं आपस में बराबर होती हैं, ठीक है, हो गया। चलो क्वेश्चन नंबर सेकंड पे चलते हैं हम लोग। ज़्यादा टाइम हो रहा है क्या? आज एक ही क्वेश्चन करवाएं क्या? यार आप लोग क्लास को शेयर किए कैसे, बहुत कम बच्चे आए हैं भाई। हाँ क्या किए आप लोग? आज कुछ ज़्यादा डिस्टर्ब है तो हम ये करते हैं, आज एक ही क्वेश्चन करवाएं क्या? नहीं चलो दो करवा ही देते हैं। देखो क्वेश्चन जो यहाँ करवाए जाए ना, आप लोग क्या करो, आप लोग उनको घर पे रिवाइज करो, उनको रिपीट ज़रूर करो अच्छे से, तभी आने वाला है। मैं एक बार लगवा रहा हूँ, आप इनको चार बार लगाओ घर पे। किताब से क्वेश्चन लिखो, जैसे मैंने लगाया वैसे लगाओ, फिर लगाओ, फिर लगाओ, फोर फाइव टाइम इसको सॉल्व करो, फिर देखो बहुत मस्त आने लगेगा, आपको सब याद हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड, चलो देखो सेकंड नंबर क्वेश्चन का फिगर बनाना है। आ, तो बच्चा फिगर बना लो सेकंड नंबर क्वेश्चन का। मैं पहले पढ़ देता हूँ क्वेश्चन, सुन लो। कह रहा कि चतुर्भुज ए बी सी डी एक चतुर्भुज है जिसमें ए डी बराबर बी सी है और कोण डी ए बी बराबर कोण सी बी ए है। सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज ए बी डी सर्वांगसम है बी ए सी के और बी डी सर्वांगसम है ए सी के। और तीसरा इसमें कह रहा था कि कोण ए बी डी बराबर है कोण बी ए सी के, ये इतना दिया है, ठीक है भाई। स्क्रीनशॉट नहीं ले पाते हो मिस्टर, तुम्हारा नाम भी तो नहीं है, मैं क्या कहूँ तुमको। हाँ, तुम्हारा नाम होता तो मैं कम से कम नाम बोलता, तुम ऐसे खतरनाक हो। तो आप सीख लो घर में अपने, ठीक है, किसी से। चलो तो देखिए बच्चों, आज जो है ना, आज कुछ बहुत ज़रूरी काम है, कुछ प्रॉब्लम है, इस वजह से आप लोगों से माफ़ी चाहता हूँ। आज आपका एक ही क्वेश्चन होगा। ये क्वेश्चन मैं आपको तरीका बता दे रहा हूँ क्या करोगे। देखो तरीका बता दे रहा हूँ, देखो इसमें ए दो भुजाएं बराबर दी हैं। हाँ, आज हाफ ईयरली का रिजल्ट मिला है, उसमें हंड्रेड अपान हंड्रेड पाया है मैथ में। जी किरण मौर्य जी, बहुत बहुत बधाई हो आपको, कंग्रेचुलेसन्स, आपने हंड्रेड में से हंड्रेड अंक हासिल किए और ऐसे आप एनुअल में भी करें, इसी तरह से मेहनत करते रहिए, ठीक है। तो हाँ, इसमें बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो पिछली क्लास नहीं देखे हैं, बहुत से बच्चे हैं जो पिछली क्लास नहीं देखे हैं। तो बच्चा आप लोग क्या करोगे, इस नंबर पे व्हाट्सएप पे अपना नाम, क्लास का नाम और अपने ज़िले और राज्य का नाम लिख के भेज दो। आपको पिछली दोनों क्लास दे दी जाएंगी, फिर आपको समझ में भी आएगा, ठीक है ना बच्चों। आप लोग ये काम करो। बाकी ये क्लास एक एक घंटे चलेगी, मैंने कहा था आप लोग कम से कम पचास बच्चे जोड़ो, सौ बच्चे जोड़ो, ठीक है। मतलब मिनिमम फाइव जीरो फिफ्टी बच्चे हो जाएं बस, फिर एक घंटे चलेगा पूरा, एक घंटे। तो मिलते हैं फिर कल इसी टाइम पे। आ, कल वैसे संडे हो सकता है कुछ अलग क्लास हो आपके लिए, मंडे को, ठीक है। मंडे को फिर से मिलेंगे और आप लोग इसको रिवाइज करते रहिए। व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना तो आपको पीछे की दो क्लास दे दी जाएगी कॉन्सेप्ट वाला, उनको आप अच्छे से एक बार फिर से देख लो, समझ लो। दूसरी बात ये, आप सभी बच्चे जो भी चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए जल्दी से कर लें। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन कर लें। आपको पता है कि नहीं, नीचे देखो वीडियो चल रहा है, नीचे लिखा होगा PVRstudy 3.0, red colour में सब्सक्राइब लिखा होगा, S U B C R I V E ऐसे लिखा है ना, S U B S C R I V E subscribe, उस पर टच करके सब्सक्राइब करो। बगल में एक बेल का आइकन आएगा, घंटी का निशान आएगा, उस पर क्लिक करो और फिर ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करना, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। आशीष कुमार पाल जी, बिल्कुल आज कुछ ज़रूरी काम है, इस वजह से आपका क्लास जल्दी बंद हो रहा है। आप लोगों को मैंने तरीका बता दिया, आप ट्राई करना, फिर मैं बताऊंगा, ठीक है।